तो जैसा कि हम सभी को पता है कि copper water या फिर तांबे के पानी को पीने से कितने फाइदे होते हैं जो कि हमारे immune system को बहुत strong रखता है और हमारे heart and brain के दिए भी बहुत अच्छा होता तो पहले के time में लोग तांबे के बरतन में पानी स्टोर कर पे थे या तो जग रहता था या कुछ भी कोई भी वर्तन लाता था जिसमें वह store करके रात में store करके रखते हैं तो उस पानी को पीते हैं तो उस प्रॉपर्टीज को देखते हुए इना हेल्दी होने के लिए H.U.L. ने पेचे हिंदूस्तान यूनी लेवर ने प्योरिट अपना copper RO purifier निकाला है इसमें copper plus technology है, mineral RO, mineral RO तो हमको सभी में मिलता है mainly सारे ROs में और UV हमको सभी में मिलता है, इसमें mainly MFB which is micro filtration, micro filtration क्या है? यह एक membrane based technology होती है membrane based technology क्या करता है? जो water में bacteria होते है उसको remove करता है so mainly copper water हमको mainly provide करता है, तो मैं इसकी कुछ चीज़ें आपको quick वता देती हूँ इसमें 3 LED indicators है, which is tank full and यह दो इसके mainly filters है, GKK1 and GKK2 अब इसका tank है, इसकी capacity 7 liters है, तो इसमें एक बार में 7 liters of water store हो सकता है और जो इसके यह दो इंडिकेटर दिये हुए है, यह जो brown वाला है, यह हमारा copper water हमको provide करता है और यह वाला है, यह में mineral water provide करता है यहाँ पे हमें base plate भी दी हुई है, इसको remove कर सकते है, जब कभी इसमें पानी वानी निकल जाता है तो इसको ऐसे खाली भी करते हैं, तो अब हम इसको फिर से fix कर देंगे, इसली अपना glass water लिया कुछ भी रखके इसको फिल कर सकते है अगर हमें copper water की need है, तो हम इस वाले को touch button को press करेंगे like this और इसी को फिर से touch कर देंगे तो पानी आना बंद हो जाएगा अगर हमें mineral water चाहिए तो सेm process इसमें हम इसको touch करेंगे इसको फिर से touch करेंगे तो यह हमारा पानी आना बंद हो जाएगा तो सब का solution है यह ठीक है, तो इसका थोड़ा सा maintenance cost जाता है यह मैंने Amazon से purchase किया था around 1 year पहले, 1-1.5 years पहले तो उस time जो भी मेरे को cost पढ़ी वह भी मैं आपको अभी नीचे link में show कर दूंगी इक चीज इसके साथ अभी drawback नया वाला जो launch हुआ है उसमें इन्होंने क्या किया, यह वाली tap ना देना बंद कर दिया यह वाली tap अब नय launch में नहीं दे रहे है अगर आपको यह tap लगवाना है तो वह यहाँ पर दे रहे हैं यह बना के port दे रहे हैं बट यह tap नहीं दे रहे हैं तो इसके लिए आपको अलग से tap ओडर करके इसको लगवाना पड़ेगा जिसका भी थोड़ा सा कॉस्ट बढ़ जाएगा तो इसके थोड़ा सा यह ड्रॉबैक है इस टैप को हम मतलब जब पानी निकाल सकते हैं तो इसमें ना साइड में हमें कुछ गाइड दिया हुआ है अगर में पानी में सब्सक्तों में में करें अिसरोड एड चलू भीकण पानी यो मोड़न को भान स्फिस इंण फिल्टर उमकराएड वाएड आपका फिल्टर है ब्लू अगर ब्लिंक करा है तो यह फाइनल अलट हो गया कि आपको मतलब करना ही चाहिए क्योंकि आपको पानी सही नहीं मिलेगा अगर यहां पे रेड वाटर आना ही बंद हो जाएगा अगर यहां पे रेड सॉलिड ब्लिंक वाटर आना ही बंद हो जाएगा दो करने लग गया बिंक नी continuous red solid अरा है इट मीज हमारा copper water आना बंद हो जाएगा सेम प्रौसेस का है mineral आरो का इसमें अगर yellow बिंक कर रहा है तो हमारा में हमें रिप्लेश करने की जर्वत है इस फिल्टर इस फिल्टर को पिलेंज जी के वान जी के के कि तू को और अगर यह वाले फिल्टर को लगबग चेंज कराने में हमारा 500-600 कोस चार्ज होता है यह वाले फिल्टर्स थोड़ा साहिए इसको हमें एक से डियर साल के दूरेशन पे चेंज कराना रहता है और इसकी जो इसकी चार्ज थोड़ा और आरोस के कंपेर में थोड़ा सा जादा है लेकिन यह जो चीज परवाइट कर रहा है वो सारे आरोस तो नहीं कर रहा है क्योंकि इसमें कॉपर वाटर दे रह हम सब का सलीशन वह बड़तन में भरके रखना ंड़ यह तो यह जो हमारा टैंक फिल वाला इंडिकेटर है यह जो घ्री आज का रिव्यू मेरी फ्रेंड ने दिया है उसमें पहले ये पर्चेज किया था वन येर पहले तो उसने मुझे विडियो बना के भेजी क्योंकि मेरे सब्सक्राइबर्स नहीं हो रहे थे मैंने उसको बोला तो उसने मेरी ये हैल्प की है और उसको कितने का पड़ा उसका प जैज को जया है और गया है और आब झाल वंकितने का दुट्टे विव्यू जासे हैं भी लिव्या है और आल-पाइबर्स नहीं विए विवार्स नहीं है और आल-पाइबर्स नहीं है